नमस्कार दोस्तों, आज जिस स्टॉक के ऊपर चर्चा करने वाला हूं दोस्तों, मैं मैं जो ये लगातार Fundamental Analysis की पूरी एक आप कह सकते हैं सीरीज़ चला रहा हूं, जहां पर जो भी स्टॉक्स के comment आते हैं, जो भी स्टॉक्स के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती हैं, उसके ऊपर एक कंप्लीट Fundamental Analysis करने की कोशिश करता हूं दोस्तों, जहां पे तमाम आप कह सकते हैं रिपोर्ट्स, न्यूज़ और कुछ ब्रोकरेज हाउस के रिपोर्ट्स, उनको कंपाइल करके एक पूरा वीडियो बनाने की कोशिश करता हूं दोस्तों। तो आज की इस सीरीज़ में जिस स्टॉक को मैंने चूज़ किया दोस्तों, उसका नाम है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज। जी हाँ दोस्तों, हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज के ऊपर बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि अब क्योंकि कुछ एक खबर निकल के आई जो आपके साथ इस वीडियो के सेकंड पार्ट में चर्चा करूंगा, उस खबर के बाद कितनी पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। कई निवेशक ये कह रहे हैं या आप कह सकते हैं रिपोर्ट्स ये सजेस्ट कर रही हैं कि जो क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन और जो एआई चीज़ है उसका बहुत बड़ा फ़ायदा इस स्टॉक को होगा। तो ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं, दोनों ही सूरत हाल पे ये वीडियो आपके बहुत बहुत ज़्यादा काम आएगी दोस्तों। सबसे पहले मैं ये चीज़ बता दूं कि ये कोई बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं दोस्तों, ठीक है। मुझे जो लगता है, जो आप कह सकते हैं एक अनबायस्ड आपके साथ ये एनालिसिस मैं रखूँगा दोस्तों। खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या ये आपके पोर्टफोलियो के, आपके पोर्टफोलियो के लायक है ये स्टॉक, क्या आपके रिस्क प्रोफाइल में बैठता है कि नहीं, ये आप प्लीज़ बहुत सारी आप कह सकते हैं और रिसर्च करके या अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लेकर के ही ये काम करें दोस्तों, ठीक है। इसे प्योरली एक educational पर्पस के लिए लीजिएगा दोस्तों। और मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहा दोस्तों। चैनल में पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब का बटन दबा दें और वो जो ऑल नोटिफिकेशन बेल है उसे ज़रूर दबाइएगा ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। comment बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको और कौन से स्टॉक हैं जिसके आपको एनालिसिस चाहिए, हो सकेगा तो मैं उसकी आप कह सकते हैं एक वीडियो बनाने की बना करके लेके आऊँगा दोस्तों। और वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप कर देंगे दोस्तों तो फिर आप जो रीज़न है मेरा, आप कह सकते हैं जो बहुत सारे नुआंसेस हैं, जो एक कहावत दोस्तों devil lies in the detail, उस चीज़ को आप नहीं देख पाएंगे दोस्तों। तो फिर कहूँगा भले ही टुकड़ों में देखें बट वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, स्पीड बढ़ा करके देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो मैं मुझे लगता है वन स्टॉप सोल्यूशन आपके काम आ सकता है। तो अब विदाउट वेस्ट टाइम सीधा लेके चलता हूँ दोस्तों आपको मैं इस कंप्लीट एनालिसिस की तरफ और वीडियो की सेकंड पार्ट की तरफ। वीडियो की शुरुआत कुछ आप कह सकते हैं खबर से करते हैं जिसके कारण बहुत सारी क्वेरीज आई थी। आप देखें जो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी है दोस्तों, वो 1300 सॉफ्टवेयर इंजीनियर को हायर करने की प्लानिंग कर रहा है और ये IT service firms biggest staff growth push ever, ठीक है। आप देखिए as it builds out its artificial intelligence business to cater To cater to client in sector such as education, health care, seeking to tap the emerging technology. ठीक है, अब आप देखिए ये जो चीज़ है दोस्तों कि जो हैप्पीएस्ट माइंड है दोस्तों, आने वाले समय में जो एआई जैसी चीज़ें चल रही हैं उसका मैक्सिमम इस्तेमाल करना चाहता है और उसके लिए वो उसको उस प्रकार के आप कह सकते हैं एक्सपर्टीज चाहिए, जिसके कारण ये तमाम खरीदा आप कह सकते हैं तैयारियां की जा रही हैं। और ये कहना है को फाउंडर जो आप कह सकते हैं जोसेफ अनंत राजू का, ठीक है, इन्होंने एक इंटरव्यू में कहा है it now employs about 5000 people. और देखिए अगर आपको नहीं पता हो ना तो happiest mind technology employ benefit expenses यानी जो एम्प्लॉय को पेमेंट की जाती है उसको लेकर के ऑलरेडी आप कह सकते हैं थोड़ा प्रेशर में था, और इसके बाद चीज़ें और भी ज़्यादा आप देखेंगे कि जो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस हैं उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, यानी मार्जिन में इस चीज़ का दबाव देखने को मिलेगा दोस्तों। ठीक है, आगे आप देखें Happiest Mind is also in partnership talk with OpenAI backer Microsoft Corporation for better access to ChatGPT. Happiest Mind दोस्तों आप कह सकते हैं एक पार्टनरशिप की बात कर रही है OpenAI backer, Microsoft Corporation से, ताकि उन्हें जो चैट जीपीटी का एक बेटर एक्सेस मिल पाए। ये कहना है मिस्टर अनंत राजू का। ठीक है, as it seeks an edge over rivals in India's massive IT industry. और देखिए हैप्पीएस्ट माइंड के लिए ना आप कह सकते हैं जो न्यू एज टेक्नोलॉजीज हैं उसमें इनका कोई भी सानी नहीं है। और देखिए यही कारण था कि इसमें गिरावट देखने को मिल रही थी, क्योंकि ये पता चल रहा था कि भाई साहब जो क्या इस प्रकार की चीज़ों में अब कंपनी निवेश करेंगी, बट अब आप देखिए तो वापस से उसका दौर वापस आ रहा है। आप देखिए while AI still account for a small portion of Happiest Mind sale, currently जो एआई है दोस्तों वो हैप्पीएस्ट माइंड की एक बहुत छोटी पोर्शन रखती है रेवेन्यू में, लेकिन it is one of the fastest growing segment for the 12 year old company. लेकिन 12 साल पुरानी इस कंपनी का जो फास्टेस्ट ग्रोइंग सेगमेंट है वो एआई है दोस्तों। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज के लिए ये जो सेक्टर है ये बहुत बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं ग्रोथ पोटेंशियल रखता है। आगे है the firm which gets its revenue from helping companies digitize their services. देखिए हैप्पीएस्ट माइंड क्या करता है, एक स्नैपशॉट आपको थोड़ी देर में दूंगा, लेकिन इसमें यही कहा जा रहा है कि भाई ये कंपनीज को अपनी सर्विसेज को डिजिटाइज करने में मदद करती है दोस्तों। Is building tools that run on top of ChatGPT customize to clients. भाई चैट जीपीटी कस्टमर की आवश्यकता अनुसार अगर काम करने लग जाए तो उससे ज़्यादा क्या रहता है दोस्तों। और इस पे जो सबसे बड़ा चैट जीपीटी का सबसे बड़ा जो फैक्टर था दोस्तों, जो कई लोग रेस करते हैं, वो है आप कह सकते हैं सिक्योरिटी का, प्राइवेसी का। तो यही आगे कहा गया है। और देखिए इन सर्विसेज में जो सबसे बड़ी चीज़ इंक्लूड है वो है safeguard to allow business to use ChatGPT without sharing proprietary data and intellectual property, a major privacy concern for its customer. देखिए चैट जीपीटी को यूज करने से सबसे बड़ा डर है ना वो यही है कि जो प्राइवेसी कंसर्न जो अभी है, प्लस जो कह सकते हैं जो प्रॉपर्टी डेटा है दोस्तों और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसको कहीं शेयरिंग ना हो जाए, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है दोस्तों, ठीक है। और यही बात ये कह रहे हैं कि भाई हम अपने क्लाइंट को चैट जीपीटी का जो बेस्ट यूज़ है वो देना चाहते हैं। तो देखिए आने वाले समय में अगर चैट जीपीटी बढ़ेगा तो उसका इनडायरेक्ट बेनिफिट आपको हैप्पीएस्ट माइंड जैसी टेक्नोलॉजी जैसी कंपनियों में देखने को मिलेगा। और ये एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है कि जो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी है इस चीज़ को जल्द से जल्द आप कह सकते हैं एक्वायर करना चाहती है, या आप कह सकते हैं उस पोटेंशियल का फ़ायदा उठाना चाहती है। लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं है दोस्तों ये चीज़ सुनते ही हम जाएं खरीदारी करने लगे। एक प्रॉस्पेक्टस होना, एक विजन होना अलग चीज़ है और उस विजन को धरातल में उतारना एक टोटली डिफरेंट चीज़ है, ठीक है। हाँ ये अच्छा है कंपनी ने वंस एक स्टेप आगे बढ़ाया है, बट देखना हमें होगा ये कैसे काम करेगा आने वाले समय में, ठीक है। आगे चलते हैं, आप देखें तो भाई कुछ बेसिक्स कि आखिर ये happiest mind technology company at the end of the day करती क्या है। तो देखिए कंपनी का जो फोकस एरिया आप पाएंगे वो है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, जैसे मैंने बनाया कंपनीज को अपने सर्विसेज को डिजिटाइज करने में, कंपनी के जो काम काज है उसे डिजिटलाइज करने में, transformation and enterprise solution, product engineering, infrastructure management, ये आपको बताऊंगा क्या होता है। देखिए सिक्योरिटी, टेस्टिंग और कंसल्टिंग, यानी कि सिक्योरिटी, टेस्टिंग, कंसल्ट करना दोस्तों। बात करें सॉल्यूशन स्पेस में तो इनका जो फोकस एरिया दोस्तों वो है security, machine to machine, mobility solutions. और एडिशनली आप देखेंगे तो कंपनी बहुत सारे दोस्तों ग्लोबल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्लेयर्स के साथ ऑथराइज पार्टनर है दोस्तों to deploy their service and create custom solutions, ठीक है। तो देखिए मोर और लेस अगर मैं आपको मोटा मोटी बात बताऊं तो हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी जो कंपनी है उनके जो प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करने की कोशिश करती है, उनके जो फंक्शंस हैं, उनकी जो सिक्योरिटी इन्हांसमेंट है, उसकी जो आप कह सकते हैं जो नीड है उसे फुलफिल करती है, और वो भी टू द बेस्ट प्रैक्टिसेस दोस्तों, ठीक है। इनकी तीन बिजनेस यूनिट है जिसमें प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विस आती है, डिजिटल बिजनेस सर्विस आती है, और last but not the least जो यहाँ पे हमने पढ़ा था infrastructure management, infrastructure management and security service, ठीक है। तो ये चीज़ें दोस्तों, अब आपको ये यूनिट क्या क्या करती है एक एक करके आपको आने वाले समय अपने आप पता चल जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ हम ज़्यादा टाइम करेंगे तो जो हमारा मेन क्रक्स इस वीडियो का उसमें हमें समय नहीं लगेगा, ठीक है। आगे चल के देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे किस तरह आए थे इनके क्वार्टर फोर के नंबर्स। एक छोटी सी झांकी, एक छोटी सी झलकी हमको यहाँ देखने को मिलेगी। देखिए हैप्पीएस्ट माइंड रिपोर्टेड, उन्होंने दोस्तों in line financial performance report किया था ब्रॉडली दोस्तों इस क्वार्टर में, ठीक है। और देखिए सिक्वेंशियली रेवेन्यू ग्रोथ और and EBITDA margin were in line, जो रेवेन्यू ग्रोथ है सिक्वेंशियली क्वार्टर क्वार्टर और जो एबिटा मार्जिन है वो भी इन लाइन आया था। तो इन लाइन मतलब होता है दोस्तों ना बहुत ज़्यादा अच्छा आया था ना खराब आया था, जो सोचती उसी के आसपास आया था, ठीक है, विद एक्सपेक्टेशन के अनुकूल। अब देखिए कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ में अगर आप देखेंगे तो कंपनी ने 1.3% क्वार्टर ऑन क्वार्टर की जंप दिखाई है, ठीक है, यूएस, ठीक है, ये ओवरऑल बात हो रही है 1.3%। बात करें यूएस डॉलर के टर्म में तो ये 1.4 थी, और बात करें रुपी के टर्म में दोस्तों तो वो 3% थी दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर, ठीक है। आप देखिए जो इनका हाईटेक वर्टिकल है उसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन यहाँ पे दिया है दोस्तों, कितना 28% का jump year on quarter on quarter, माफ कीजिएगा। और आप देखिए and led by higher cost of revenue दोस्तों। आगे देखिए employ attrition continue to decline, एक बहुत बड़ी चीज कि ये एट्रिशन रेट लगातार गिर रहा है दोस्तों, ठीक। आप देखिए decrease to 10 base point quarter quarter to 19.8%। Digital account for 96.3% revenue as of quarter four. इनकी जो डिजिटल अकाउंट है दोस्तों, जो डिजिटल सर्विसेज है वो अभी भी 96.3% के रेवेन्यू में देती हैं, जो कि पिछले क्वार्टर में 96.5% थी, यानी यहाँ पे आप देखेंगे तो स्लाइट 0.2% का आपको लगभग गिरावट देखने को मिलेगी, ठीक है। इस रिपोर्ट में आगे आप पाएंगे जो लॉन्ग टर्म डिमांड एनवायरनमेंट है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा मजबूत है, रोबस्ट है, क्योंकि जो डील विन्स है वो लगातार मजबूत हो रही हैं, रोबस्ट डील पाइपलाइन और डील विन्स तो हो भी रही हैं, और जो डील पाइपलाइन यानी आने वाले समय जो डील हो सकती है वो भी बहुत स्ट्रांग है। और ये हैप्पीएस्ट माइंड का एक बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग एरिया है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए but however the client specially select sector, देखिए क्लाइंट वो भी खासकर कुछ चुनिंदा सेक्टर में वो बहुत ज़्यादा कॉशियस हो रहे दोस्तों मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशंस के कारण। जो मैंने, जो आप हर ये जो लाइन है ना कि बहुत ज़्यादा कॉशियस हो रहे हैं मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट के कारण, ये हर एक आईटी कंपनी के रिपोर्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए ये concern no doubt happiest mind के लिए है, लेकिन सिर्फ ये हैप्पीएस्ट माइंड के लिए कंसर्न नहीं है, पूरे पूरे सेक्टर के लिए, ठीक है। आप देखिए जो डील पाइपलाइन है दोस्तों वो अभी भी स्ट्रांग है, और जो कि नियर टर्म विजिबिलिटी यानी इनकी जो डील पाइपलाइन इतनी स्ट्रांग है जो कुछ समय तक आने वाली जो नियर टर्म जिनको शॉर्ट टू मीडियम टर्म निवेश करना है उनकी जो विजिबिलिटी इस कंपनी को लेकर के वो काफ़ी साफ साफ है। आप बात करेंगे, अ, रेवेन्यू ग्रोथ का गाइडेंस मैनेजमेंट द्वारा जो दिया, दिया गया है वो लगभग 25% दोस्तों in terms of CC constant currency के टर्म्स में फाइनेंशियल 24 में, और जो इबिटा मार्जिन का बैंड रखा गया है वो 22 से 24%, जो कि आप कहेंगे ना चाहिए कि एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग नंबर है, 20% से भी ऊपर है दोस्तों, ठीक है। आप देखिए लगातार जो एम्प्लॉय एट्रिशन रेट में गिरावट देखने को मिल रही है वो ऑपरेटिंग मार्जिन को बहुत ज़्यादा मजबूत करेंगे आने वाले समय में, यानी ये भी एक काफ़ी अच्छी बात आप कह सकते हैं। आगे है आप देखिए we estimate revenue C H R of 24.1% over 23 to 20 financial 23 25 earning तक, ठीक है। और एवरेज एबिट मार्जिन रहेगी वो 21.3% पे रहेगी, ठीक है। तो देखिए आपको अभी तक समझ में आ गया होगा कि नंबर्स इनलाइन आए थे, कुछ इश्यूज हैं मैक्रो एनवायरनमेंट को लेकर के, कुछ सेलेक्टेड सेक्टर में प्रॉब्लम्स हो रही हैं, बट ओवरऑल चीज़ें मैनेजमेंट के हिसाब से और ऑन द पेपर्स काफ़ी हद तक स्टेबल और पॉजिटिव, आप मैं कहूँगा स्टेबल टू पॉजिटिव दिख रही है दोस्तों, ठीक है। अब कुछ अंदर की बातें करते हैं, ठीक है, कि चीज़ें क्या है। आप देखिए यहाँ पे हम देखेंगे तो ये तो बातें हो गई भाई कि कंपनी किस तरह काम कर रही है। अब बात करते हैं डील विंस की। तो देखिए robust deal wins momentum to continue, इसका मतलब क्या है डील विंस का? तो देखिए owing to robust deal win healthy pipeline across vertical, management expect strong performance quarter one of financial 24। जो अगले दिन से दोस्तों, जो क्वार्टर फर्स्ट ऑफ फाइनेंशियल 24 का मार्च के बाद जो क्वार्टर आने वाला है वो काफ़ी तगड़ा परफॉर्म करेगा, ये मैनेजमेंट का मानना है। और कंपनी ने जो श्री मोकाबी, मोकाम्बी इन्फो सॉल्यूशंस को जो खरीदा था दोस्तों, एक मदुरई बेस्ड दोस्तों एक कंपनी है हेल्थ वर्टिकल की, is playing out well for S M L, क्योंकि इसका जो डिमांड एक्सपेक्ट मैंने कहा हेल्थ केयर वर्टिकल में है, तो हेल्थ केयर वर्टिकल में हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ने में ये जो एक्विजिशन है श्री, श्री मूकाम्बिका इन्फो सॉल्यूशंस का, वो बहुत ज़्यादा फायदा कर रही है, which is providing synergy to the company, ठीक है। एक आप कह सकते हैं एक हाथ और बढ़ाने की बात कर रही है। आप देखिए कंपनी जो रेवेन्यू विजिबिलिटी की बातें कह रही है दोस्तों अपकमिंग क्वार्टर को लेकर के, वो जो बहुत ज़्यादा मजबूत ऑर्डर पाइपलाइन है ना उसके कारण कह रही है, यानी हवा में तीर नहीं चलाया जा रहा है, जो एक स्ट्रॉन्ग ऑर्डर पाइपलाइन है उसके तहत ही बात कही जा रही है। एंड वो कोई भी does not see any reduction in the discretionary spending in future. और देखिए ये जो लाइन है ना, मैंने बहुत कम कंपनीज की बात द्वारा सुनी है कि कंपनी ये कह रही है, आप सुन रहे हो कि हर कोई डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग को लेकर के कमजोरी दिखा रहा है, लेकिन कंपनी ने अपने समय में कहा था जब ये रिपोर्ट आई थी, ठीक है, कि डिस्क्रिशनरी जो स्पेंडिंग है वो कहीं से कम होती दिखाई नहीं रही, नहीं दे रही। लेकिन यूएस की एक कंपनी, मेरे ख्याल से ईपाम जिनका नाम है, उसने साफ-साफ कहा कि भैया अब जो है ना कंपनियां बहुत कॉशियस हो रही हैं, तो शायद हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी जब क्वार्टर वन के अपने नंबर लेके आएगी उस समय शायद आपको कॉशियस होते हुए थोड़ी दिखाई दे, बट क्वार्टर फोर के नंबर्स के बाद तो ये बिल्कुल भी कहीं भी आपको आप कह सकते हैं कॉशियस साउंड कंपनी नहीं कर रही है, ठीक है। बा-, भाई देखिए margins continue to remain subdued, margin में थोड़ा बहुत प्रेशर अभी भी है दोस्तों। आप देखें the NPM margin for quarter four twenty three stand at 15.3% against 17.3% quarter four of financial 22। तो देखिए ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है दोस्तों नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत रहा है अगेंस्ट सेवनटीन पॉइंट थ्री परसेंट, जो कि दो सौ पाँच बेस पॉइंट की गिरावट दिखाता है, ठीक है। और जो मैनेजमेंट है दोस्तों उसने फाइनेंशियल 24 की जो मैंने पहले बताया गाइडेंस जो दी एबिटा मार्जिन की वो बाईस से चौबीस परसेंट दी है। और we expect an improvement in supply which led to reduction in attrition rate. Considering this, we anticipate a sequential improvement in margin. Company आने वाले समय में जो मार्जिन में भी दबाव है वो जाता हुआ दिखाई देगा और जो एट्रिशन रेट लगातार कम हो रहा है वो बहुत हद तक मदद करने वाला है इनके मार्जिन को बढ़ने में दोस्तों, ठीक है। आगे देखते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों सेक्शन है की कॉन कॉल हाईलाइट, कि भैया कॉन्फ्रेंस कॉल में क्या बात कही गई है, कॉन्फ्रेंस कॉल की हाईलाइट्स क्या हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। तो देखिए कंपनी ने फाइनेंशियल 23 के जो ग्रोथ, ग्रोथ गाइडेंस दी है वो 25% दी है in terms of in CC constant currency के टर्म में, ठीक है, 25%। लेकिन company was able to achieve growth 24% in CC. 23 में उन्होंने कहा था कि 25% में जाएंगे, लेकिन कंपनी 24% में ही रही दोस्तों। फाइनेंशियल 23 में एक दशमलव तीन परसेंट से मिस किया दोस्तों इसने रेवेन्यू टारगेट को, क्योंकि few right shifting of deal in quarter four of 23, क्योंकि कई कुछ डील थी दोस्तों जो राइट शिफ्ट हो गई थी क्वार्टर फोर ऑफ फाइनेंशियल 23 में, ठीक है। हाँ, कंपनी पहले क्वार्टर फाइनेंशियल 23 में एक स्ट्रॉन्ग क्वार्टर मान रही दोस्तों, क्योंकि कुछ बड़े लार्ज डील क्लोजर हुई है इस क्वार्टर के स्टार्ट होने में। तो कुछ बड़ी डील जो मिली है दोस्तों इस क्वार्टर के स्टार्ट होने में, वो क्वार्टर वन ऑफ फाइनेंशियल 23 के नंबर्स 24 के नंबर्स को बहुत मजबूत रखेगा। फाइनेंशियल 24 की रेवेन्यू गाइडेंस 25% दोस्तों, एबिटा मार्जिन गाइडेंस 22 से 24% कर दी गई है दोस्तों, ठीक है। आगे है मैंने जो बताया एस एम आई लिमिटेड दोस्तों इतना 100% स्टेक खरीदा है, आप कह सकते हैं हेल्थ केयर वर्टिकल, ये अच्छी चीज़ है। एक और पॉजिटिव दोस्तों कि अपनी जो जोग्राफिकल पहुंच है कंपनी लगातार बढ़ा रही है और दो नए ऑफिस इन्होंने यूएस ज्योग्राफी में खोले हैं, एक न्यू जर्सी में और दूसरा सिएटल में दोस्तों, ठीक है। आप देखिए आगे है dip in utilization rate was due to campus recruit and guided to stay in the range of 77 to 78%। देखिए कैंपस सिलेक्शन जब होता है ना तो आपके पास उतना टैलेंट नहीं रहता, जिस कारण आप एक ह्यूमंगस यूटिलाइजेशन नहीं देख सकते। और जब आप बहुत बड़ा पोर्शन अपना कैंपस सिलेक्शन लाते हो तो उनको ट्रेनिंग देने, तमाम चीज़ें करने, सिखाने में टाइम लगता है। और यही कारण है कि यहाँ पे जो यूटिलाइजेशन रेट है उसमें डिप देखने को मिली, ठीक है। लेकिन कंपनी का है वो 77 टू 78% रहेगी। कंपनी ये कह रही है कि हम फाइनेंशियल 24 में लगभग 450 नए फ्रेशर्स, याद ध्यान दीजिएगा 450 फ्रेशर देंगे। ये तो अभी जो फाइनल डिविडेंड कंपनी ने दिया है दोस्तों। और टोटल डिविडेंड अगर आप फाइनेंशियल 23 में देखेंगे तो पाँच रुपये और चालीस पैसा रहेगा। आप देखिए spending in B F S I vertical, banking financial service, आप कह सकते हैं इंश्योरेंस सर्विस, फाइनेंशियल सर्विस और इंश्योरेंस वर्टिकल में वो रिप्रायोरिटाइज कर दी गई है, healthy pipeline but with different nature of deals, ठीक है। आप देखिए बी एफ एस आई सेक्टर में काफ़ी हद तक फोकस है कंपनी का, ये मानना है। आगे आप पाएंगे तो जो 92% जो बिजनेस है दोस्तों वो रिपीट कस्टमर से आता है। तो सबसे पॉजिटिव चीज़ क्या होती है पता है आपको? अगर आपके जो क्लाइंट्स है, जो आपकी डील्स है वो रिपीट कस्टमर से आ रही है, आपकी ग्रोथ ऑर्गेनिक है, यानी कि आप जो ग्रोथ ला रहे हैं वो कंपनी का पैसा जला करके, कंपनी के जो रिजर्व है उसको फूक करके, दूसरे की कंपनी खरीद करके नहीं ला रहे हैं, ये आपकी ऑर्गेनिक ग्रोथ है। And organic growth is the best growth दोस्तों, खास करके इन कंपनी, इन कह सकते हैं आईटी जैसी कंपनीज के लिए, फॉर लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप दोस्तों। ठीक है, आगे चल के कुछ देखते हैं दोस्तों। देखिए एक चॉइस इंटरनेशनल करके कंपनी दोस्तों, उसका बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। तो देखिए उसमें टारगेट 1096 के दे रखे हैं और मैं हमेशा कहता हूँ प्लीज़ टारगेट देख करके मत बहकिए, टारगेट के पीछे का रैशनल देखिए। और देखिए जब ये इन्होंने रिपोर्ट निकाली थी, स्टॉक 846 के आसपास ट्रेड कर रहा था, तो अभी यहाँ से आप कह सकते हैं मेरे ख्याल से अप्रॉक्सीमेटली, अ, सिक्स टू सेवन परसेंट शायद चल चुका है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए इन्होंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कही जो आपको समझ में आना चाहिए। 96% total revenue come from next generation digital transformation business. Company का 96% जो टोटल रेवेन्यू दोस्तों ये next generation digital transformation business से आता है, जबकि 94% आता है दोस्तों एजाइल बिजनेस सॉल्यूशंस में। और quarter four results include contribution from SMI business, ठीक है, जो हेल्थ केयर सेगमेंट से आया दोस्तों, उसका भी कंट्रीब्यूशन अब क्वार्टर फोर के नंबर्स में हमको देखने को मिला। ठीक है, आप कह सकते हैं। और जो मैनेजमेंट दोस्तों ये हिंट कर रही है कि भाई क्वार्टर में कितने नंबर आएंगे, मैंने जो पहले बताया बड़ी जो डील क्लोजर हुई है और स्टॉक पाइपलाइन रही है। ठीक है, आगे लिखते हैं that we believe company has a huge opportunity in cloud migration, modernization of legacy application platform, monetizing data by building data platforms and applying analytics. Company आप कह सकते हैं जो जिन्होंने ये रिपोर्ट निकाली चॉइस इंटरनेशनल, उनका ये मानना है कंपनी को सबसे के पास, माफ कीजिएगा, कंपनी के पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है क्लाउड माइग्रेशन को, मॉडर्नाइजेशन ऑफ लीगल एप्लीकेशन और डेटा जो है दोस्तों, इतने सारे डेटा उसको सही तरीके से यूज़ करके, उसमें एनालिटिक्स यूज़ करके उसको मोनेटाइज किया जा सकता है, यानी भाई उसका सही इस्तेमाल करके उसकी जो प्योरिटी है, जो प्योर आप कहते हैं इन्फॉर्मेशन है, जो कंपनी को आगे बढ़ने का काम आ सकती है, वो कहा जा सकता है। आगे लिखते हैं we have tweaked our forecast keeping management's guidance and macro economic certainties. ठीक है, कंपनी ये कह रही है भाई कि हमारी जो फोरकास्ट है हम ये चीज़ दिमाग में रखे हुए हैं, जो मैनेजमेंट की एक गाइडेंस है प्लस जो मैक्रो इकोनॉमिक अनसर्टेनिटीज है जो लगातार सिर्फ और सिर्फ बढ़ रही दोस्तों। और याद रखिएगा ये तब की बात करें जब ईपाम जो यूएस की कंपनी है उसने ये नहीं बोला था कि भाई अब क्लाइंट डील भी कैंसिल कर रहे हैं, तमाम जो आप कहते हैं, आ, जो डील कैंसिल कर रहे हैं और इवन नई डील बनाने से पहले बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, तो उस टाइम से पहले की ये चीज़ है, तो शायद चीज़ें अब थोड़ी और ज़्यादा ख़राब हो सकती हैं। इसीलिए कहते हैं भाई कंपनी आउट परफॉर्म रेटिंग है और टारगेट बात पे तो मैं कभी करता नहीं दोस्तों। तो ओवरऑल आप देखिए कंपनी क्या करती है, क्वार्टर फोर के नंबर्स कैसे रहे, मैंने भी किस चीज़ पे किस चीज़ को आने वाले समय बात कह रही है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ मैंने शेयर कर ली दोस्तों। तो यदि आपको ऐसी चीज़ें करनी हो, और देखिए अगर आपको जो एक लर्निंग ग्रुप है दोस्तों, अगर आपको ज्वाइन करना है तो ज्वाइन बटन में दोस्तों आप कह सकते हैं मैंने ज्वाइन बटन ऊपर कर रखा है सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में, जहाँ पे बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन आती रहती हैं, जो आप कह सकते हैं कि तमाम म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, वो एक एक चीज़ मैं शेयर करता रहता हूँ दोस्तों, और एक व्हाट्सअप ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद।